Hello, welcome to E Gyan. चलिए आज हम लोग Transformer के open circuit and short circuit test पर एक न्यूमेरिकल और सॉल्व करके देखते हैं। पिछले वीडियो भी हम, में भी हम लोगों ने एक न्यूमेरिकल सॉल्व किया था। देखें इस बार स्टेटमेंट क्या है। तो open circuit and short circuit test on a 4 K V A two hundred oblique four hundred volt fifty hertz single phase transformer gave following results. OC test में आ रहा है 200 volt 1 ampere on 100 watt performed on LV side. Short circuit test का रिजल्ट आ रहा है 15 volt 10 ampere 85 watt performed on HV side. Question ये है कि हमको equivalent circuit डायग्राम ड्रॉ करना है और वो भी रिफर्ड टू प्राइमरी होना चाहिए, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन में डाटा क्या-क्या दिया हुआ है उसको एक बार देख लें। तो सबसे पहले दिया हुआ है कि ये 4 केवीए का 200 oblique 400 volt 50 hertz single phase transformer है। इसका मतलब है कि इसकी जो केवीए रेटिंग है वो है 4 केवीए। तो अपन ने यहाँ पर लिख लिया given S is equal to 4 KVA is equal to 4000 VA। S मतलब क्या होता है? अपेरेंट पावर, और उसी को अपन बोलते हैं केवीए रेटिंग ऑफ Transformer, जो कि 4 केवीए दी हुई थी, तो अपन ने ये लिख लिया। और यही होता है वी वन I one और यही होता है वी टू आई टू, वही सेम चीज है, ठीक है। रेशियो दिया है Transformer का two hundred oblique four hundred volt, तो हमने लिख लिया ratio is equal to two hundred oblique four hundred volt, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि जो प्राइमरी वोल्टेज है वो है 200 वोल्ट और जो सेकेंडरी वोल्टेज है वो है 400 वोल्ट। जो पहले लिखा रहता है वो प्राइमरी, जो बाद में लिखा रहता है वो सेकेंडरी, ठीक है। अब इनमें से हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज कौन सा है? तो देखिए ये 200 लो है, तो इसका मतलब है प्राइमरी में लो होगा, तो प्राइमरी साइड हो गया हमारा लो वोल्टेज, और 400 जो कि हायर वैल्यू है इन दोनों में से और वो सेकेंडरी में है, तो इसका मतलब सेकेंडरी वोल्टेज है 400 वोल्ट और वो हो गया है अपना हाई वोल्टेज साइड, ठीक है। तो ये वाली हो गई लो वोल्टेज साइड, ये वाली हो गई हाई वोल्टेज साइड, ठीक है। तो ये डाटा क्वेश्चन में दिए हुए हैं। उसके बाद फिर टेस्ट के रिजल्ट दिए हुए हैं। ये ओपन सर्किट टेस्ट करते हैं तो उसमें वोल्टेज की रेटिंग, करंट की रीडिंग और पावर की रीडिंग आती है। Short circuit test करते हैं तो वोल्टेज की रीडिंग, करंट की रीडिंग और पावर की रीडिंग आती है। मेन चीज ये है कि जो ओपन सर्किट टेस्ट है उसको लो वोल्टेज साइड में परफॉर्म किया गया है, मतलब हाई वोल्टेज को ओपन रखे हैं और इंस्ट्रूमेंट्स को कनेक्ट किए हैं लो वोल्टेज साइड में। Short circuit test को हमने हाई वोल्टेज साइड में परफॉर्म किया है और लो वोल्टेज को शॉर्ट सर्किटेड रखा है। हाई वोल्टेज साइड में परफॉर्म किया है का मतलब क्या है कि जो तीनों मीटर हैं, volt meter, ammeter, watt meter, उसको हमने हाई वोल्टेज साइड में कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डाटा। सबसे पहले जब हम लोग अपना कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं, मतलब equivalent circuit को ड्रॉ करना जब हम लोग बनाने की कोशिश करेंगे तो हमको ओपन सर्किट टेस्ट और short circuit test से सर्किट के पैरामीटर्स फाइंड करने पड़ेंगे। तो अपन स्टार्ट करेंगे ओपन सर्किट टेस्ट से। तो हम ओपन सर्किट टेस्ट से स्टार्ट करते हैं। ओपन सर्किट टेस्ट के बारे में क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था? वो दिया हुआ था कि ये परफॉर्म होता है एलवी साइड में, तो इसलिए हमने लिखा है open circuit test on low voltage side. और लो वोल्टेज साइड कौन सा था? तो यहां पर हम लोगों ने देखा था कि जो लो वोल्टेज है वो है प्राइमरी, तो इसलिए हमने यहां पर लिख लिया प्राइमरी, ठीक है। हम जानते हैं कि जो ओपन सर्किट टेस्ट होता है वो हमेशा रेटेड वोल्टेज पर होता है और करंट की वैल्यू वेरी स्मॉल रहती है रेटेड करंट से, ठीक है। तो देख लें इसमें डाटा क्या क्या दिया हुआ है। तो वोल्टेज दिया हुआ है 200 वोल्ट, तो अपन लिख देते हैं VOC is equal to 200 volt. Current दिया है 1 एम्पियर, तो अपन लिख देंगे IO is equal to 1 ampere. IO जो होता है वो नो लोड करंट को रिप्रेजेंट करता है और पावर दी हुई है W0 is equal to वो दिया है 100 वॉट, ठीक है। तो वोल्टेज ये जो परफॉर्म हो रहा है वो प्राइमरी साइड में हो रहा है और प्राइमरी साइड का रेटेड वोल्टेज कितना है तो वो है 200 वोल्ट। और देखिए ओपन सर्किट का भी वोल्टेज कितना है 200 वोल्ट। लेकिन प्राइमरी साइड का यदि अपन रेटेड करंट निकालने की कोशिश करें तो रेटेड करंट यदि हम निकालते हैं तो वो आता है एस अपॉन वी वन से एस की वैल्यू है 4000 और वी वन की वैल्यू है देखिए ये 200। तो हमने यदि इससे कैलकुलेट करते हैं तो जो फुल लोड करंट आता है प्राइमरी साइड का वो आता है 20 एम्पियर, जबकि ओपन सर्किट टेस्ट में करंट कितना दिया हुआ है तो वो है 1 एम्पियर। तो इसका मतलब है करंट की वैल्यू जो होती है वो वेरी स्मॉल रहती है और वो कहलाता है नो लोड करंट, जिसकी वैल्यू फुल लोड करंट के कंपैरिजन में वेरी स्मॉल रहती है। तो वो एक्चुअल में यहाँ पर हमको वैसा ही डाटा दिया हुआ है, वोल्टेज रेटेड है, करंट की वैल्यू वेरी स्मॉल है और ये दी हुई है हमको पावर की वैल्यू। चलिए अपन कैलकुलेट करके देखते हैं कि हम इससे क्या कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अपन जानते हैं कि जो पावर होता है उसका फॉर्मूला होता है वी आई कॉस फाई। चूंकि हम लोग इसको परफॉर्म कर रहे हैं अपना प्राइमरी साइड में और हम लोग परफॉर्म कर रहे हैं ओपन सर्किट टेस्ट, तो जो पावर है वो वाली पावर है ओपन सर्किट से निकली हुई पावर। वोल्टेज जो है वो ओपन सर्किटेड वोल्टेज है, ओपन सर्किट के कारण जो हमने वोल्टेज अप्लाई किया है। आई जो है वो नो लोड करंट है और जो पावर फैक्टर है वो भी नो लोड का पावर फैक्टर है। हम लोग इसमें वैल्यूज पुट करते हैं तो हमको डब्ल्यू जीरो पता है, ये है हंड्रेड what, VOC अपने को पता है 200 वोल्ट, क्योंकि हम लोग जो भी अप्लाई कर रहे हैं वो अप्लाइड वोल्टेज 200 है, तो यहाँ पर अप्लाइड वोल्टेज आ गया। जो करंट फ्लो होता है वो आई जीरो है, तो यहाँ पर अपन आई जीरो को पुट करेंगे, इसकी वैल्यू 1 है। कॉस फाई के बारे में कोई भी डाटा हमको नहीं दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा cos phi zero, no load का पावर फैक्टर। यहां से अपन निकाल लेंगे नो लोड पावर फैक्टर, इसका नाम अपन देते हैं नो लोड पावर फैक्टर, ठीक है, जो है कॉस फाई जीरो और इसकी वैल्यू कितनी आएगी 100 अपॉन ये हो जाएगा 200 और ये आ जाएगा 0.5, ठीक है। तो कॉस फाई जीरो कितना आ गया 0.5। हमको एक चीज की जरूरत और पड़ती है, वो चीज होती है साइन फाई जीरो। अपने कैलकुलेशन में ओपन सर्किट टेस्ट के कैलकुलेशन में साइन फाई जीरो की भी जरूरत पड़ती है। तो अपन यदि कॉस फाई 0.5 आ रहा है तो हम यहीं से कैलकुलेट कर लेते हैं फाई जीरो की वैल्यू कितनी होगी, तो वो हो जाएगी 60 डिग्री। यहां पर अपन पुट करें sine phi zero is equal to sine sixty, तो कितना आता है, वो आता है रूट थ्री अपॉन टू आता है, और रूट थ्री अपॉन टू की वैल्यू जो आती है वो आती है zero point eight six six seven. तो इस प्रकार से कॉस फाई जीरो भी निकल गया, साइन फाई जीरो भी निकल गया। अब अपन लोग निकालते हैं Open circuit test से जो होता है हमारा शंट ब्रांच के पैरामीटर्स कैलकुलेट होते हैं। इस प्रकार से जो Transformer होता है उसका जब equivalent circuit बनाते हैं तो ये जो उसकी शंट ब्रांचेस होती हैं आर जीरो और एक्स जीरो, यहां से फ्लो होने वाला करंट होता है अपना no load current I zero, और इससे जाने वाला जो करंट रहता है वो कहलाता है I W, और इससे जाने वाला करंट जो होता है वो कहलाता है I am. तो हम पहले निकालेंगे I W और I am, और उसके बाद अपन निकालेंगे आर जीरो और एक्स जीरो। तो पहले अपन निकालते हैं I W. I W जो क्या कहलाता है, ये कहलाता है working component of no load current. ये कैसे निकलेगा I W? तो I W का फॉर्मूला था I zero cos phi zero. I zero की वैल्यू कितनी है, तो आई जीरो की वैल्यू हमको पता है वन एम्पियर है, तो one into cos phi zero कितना आया था, तो आया था zero point five, zero point five, तो ये हो गया जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। ये हो गया I W working component. दूसरा होता है मैग्नेटाइजिंग कंपोनेंट, ये जो I am है ये कहलाता है magnetising component of no load current, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है I zero sine phi zero. I zero की वैल्यू कितनी थी, तो आई जीरो की वैल्यू थी वन, पुट कर देते हैं अपन one multiplied by sine phi zero हमने कितना निकाला था, तो zero point eight six six seven, तो ये हो गया zero point eight six six seven, तो ये हो जाएगा zero point eight six six seven आ जाएगा, ठीक है, इतना एम्पियर। तो अब हमको पता चल गया है कि ये जो वर्किंग कंपोनेंट है, जो रेजिस्टेंस से फ्लो होता है वो कितना है, और ये जो magnetising component of no load current है वो जो कि रिएक्टेंस से फ्लो होता है उसकी वैल्यू कितनी है, हमने दोनों कैलकुलेट कर ली। ये दोनों कैलकुलेट करने के बाद अपन निकालेंगे शंट ब्रांच के पैरामीटर्स। तो एक पैरामीटर होगा आर जीरो और दूसरा पैरामीटर होगा एक्स जीरो। यहाँ का जो वोल्टेज रहता है ये अपना Open Circuit Test से जो वोल्टेज निकलता है वो वोल्टेज अप्लाइड रहता है, तो ये ओम्स लॉ सीधा सीधे लगा देंगे, V O C upon I W करेंगे तो आर जीरो आ जाएगा, और V O C upon I M करेंगे तो एक्स जीरो आ जाएगा। तो पहले आर जीरो निकालते हैं, वी ओ सी की वैल्यू कितनी थी, तो हम जानते हैं वी ओ सी की वैल्यू इस क्वेश्चन में दी हुई थी 200 वोल्ट, वो अपन रख देते हैं, डिवाइडेड बाय I W की वैल्यू अभी भी हमने निकाली, ये थी 0.5, पुट कर दीजिए 0.5, तो ये आ जाएगा 400 ohm. Similarly V O C upon I M करेंगे तो वी ओ सी की वैल्यू तो 200 ही है, I am की वैल्यू ये हमने निकाली 0.8667, और जब अपन इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसको कैलकुलेट करते हैं तो आता है 231 ओम। तो इस प्रकार से अपना आर जीरो और एक्स जीरो जो शंट ब्रांच के पैरामीटर्स हैं उसकी वैल्यू हम लोगों ने कैलकुलेट कर ली। ये दोनों वैल्यूज हमको कैलकुलेट हो गई हैं, और किस तरफ कैलकुलेट हुई हैं तो देखें ये टेस्ट कहां परफॉर्म हो रहा था, तो टेस्ट परफॉर्म हो रहा था प्राइमरी साइड में, तो इसका मतलब है ये दोनों वैल्यूज जो कैलकुलेट हुई हैं ये दोनों भी हमको कैलकुलेट हुई हैं रेफर्ड टू प्राइमरी ही कैलकुलेट होंगी, ठीक है। अब जो सीरीज ब्रांच के जो पैरामीटर्स होते हैं equivalent circuit के, वो निकलते हैं Short Circuit Test से। तो अपन उसको जब अपन कैलकुलेट करेंगे तो हम अपन कैलकुलेट करेंगे उसको Short Circuit Test से। तो चलिए अपन इसको कैलकुलेट करते हैं Short Circuit Test से।
Short circuit test. देखिए अब क्वेश्चन को कि Short Circuit Test हो कहां पर रहा था, तो Short Circuit Test जो है वो हो रहा था एचवी साइड में, तो अपन लिखेंगे एचवी साइड में परफॉर्म हो रहा था। ठीक है, एचवी साइड किस तरफ थी, तो जो एचवी साइड है, एचवी जो है वो है 400 वोल्ट सेकेंडरी साइड में, तो इसका मतलब ये जो हमारा टेस्ट परफॉर्म हो रहा है वो हो रहा है सेकेंडरी साइड में। ठीक है, वो होगा सेकेंडरी साइड में। जो Short Circuit Test होता है उसमें वोल्टेज जो अप्लाइड रहता है वो बहुत स्मॉल रहता है। देखिए जो वोल्टेज अप्लाइड है वो बहुत स्मॉल है, इसकी वैल्यू है वीएससी और ये है 15 वोल्ट, जबकि ये जो रेटेड वोल्टेज है वो कितना है, देखिए अपन लोग एचवी साइड का रेटेड वोल्टेज कितना है, तो एचवी साइड का रेटेड वोल्टेज है 400 वोल्ट। ठीक है, 400 के कंपैरिजन में ये 15 वोल्ट वेरी स्मॉल है, तो Short Circuit Test हमेशा वेरी स्मॉल वोल्टेज पर ही परफॉर्म होता है। उसके बाद अपन देखें कि आईएससी की वैल्यू कितनी है, तो आईएससी की वैल्यू है 10 एम्पियर। ठीक है, यदि हम रेटेड करंट निकालने की कोशिश करें, सेकेंडरी साइड का रेटेड करंट कैसे निकलेगा, तो वो निकलेगा एस अपॉन सेकेंडरी साइड का वोल्टेज। सेकेंडरी साइड का वोल्टेज कितना है, वो है 400 वोल्ट, तो इससे निकलेगा सेकेंडरी साइड का फुल लोड करंट। फॉर्मूला रहेगा एस अपॉन we to. कितना आ जाएगा, 400 टू 4000 करेंगे तो ये आ जाएगा 10 एम्पियर। तो सेकेंडरी साइड का फुल लोड करंट होगा 10 एम्पियर। और देखिए Short Circuit Test का भी करंट कितना है, 10 एम्पियर, मतलब ये हमारा रेटेड करंट पर, अ, परफॉर्म हो रहा है। पावर की वैल्यू कितनी दी है, तो उसको अपन लेते हैं डब्ल्यू एस सी और उसकी वैल्यू दी हुई है 85 वॉट। ठीक है, चलिए अब अपन इसको सॉल्व करते हैं। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे, ये सारी चीजें कहां परफॉर्म हो रही है, सेकेंडरी साइड में, तो इसका मतलब जो वीएससी होगा वो we to ही होगा, आईएससी होगा उसी को अपन आई टू भी बोल सकते हैं, और ये जो डब्ल्यू एस सी है उसको अपन डब्ल्यू टी भी, डब्ल्यू टू भी बोल सकते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहले अपन लोग यदि निकालें तो हम लोग निकाल पाएंगे यहां से जेड टू। जेड टू कैसे निकलेगा, वो निकलता है ओम्स लॉ लगा दीजिए, V two upon I two. We to की वैल्यू कितनी है 15 वोल्ट, आई टू की वैल्यू कितनी है, आई टू की वैल्यू है 10, तो ये आ जाएगा 1.5 ओम, ये हो जाएगा हमारा जेड टू। उसके बाद पावर का एक फॉर्मूला हमको मालूम है कि W is equal to होता है आई स्क्वायर आर, क्योंकि हम सेकेंडरी साइड का परफॉर्म कर रहे हैं इसलिए डब्ल्यू टू होगा, करंट भी आई टू होगा और रेजिस्टेंस भी निकलेगा वो भी सेकेंडरी का ही निकलेगा। वैल्यूज को यदि अपन पुट करें तो डब्ल्यू टू कितना है, डब्ल्यू टू दिया है 85, पुट कर दीजिए 85 is equal to I two कितना दिया है 10, 10 का स्क्वायर कर दीजिए, कर देते हैं 10 स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय are to नहीं दिया हुआ है तो इसको अपन कैलकुलेट करेंगे। यदि हम यहीं से निकालना चाहें are to की वैल्यू तो कितना आ जाएगा 85 डिवाइडेड बाय 100, ये हो जाएगा 0.85 ओम। तो यहां से अपने को निकल जाएगा are to भी। उसके बाद यदि हमको एक्स निकालना है तो हमको एक कॉमन फॉर्मूला पता है, जनरल फॉर्मूला, वो होता है Z is equal to under root R square plus X square. तो यहां से यदि हम एक्स निकालने की कोशिश करें तो इसी को थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे तो ये हो जाएगा Z square minus R square.
ठीक है, हम किस साइड में परफॉर्म कर रहे हैं, तो हम परफॉर्म कर रहे हैं सेकेंडरी साइड में, तो इसलिए ये हो जाएगा Z2, ये हो जाएगा R2, और जो X निकलेगा वो भी निकलेगा X2। Values को इसमें पुट करें, देखें Z की वैल्यू कितनी थी, तो Z की वैल्यू कितनी थी 1.5, 1.5 का स्क्वायर कर दीजिए, माइनस R की वैल्यू कितनी थी 0.85, तो 0.85 का स्क्वायर कर दीजिए, और x2 को कैलकुलेट करें तो x2 को जब हम कैलकुलेट करेंगे तो ये x2 आ जाएगा 1.235 ओम। ठीक है, तो ये हो गया हमारा x2 की भी वैल्यू, x2 की वैल्यू आई है। ये दोनों हैं सेकेंडरी साइड में रेफर, क्योंकि हमारा जो टेस्ट परफॉर्म हो रहा था वो हो रहा था सेकेंडरी साइड में। तो that means both these values which are calculated here are referred to, यहां पर अपन लिखते हैं रेफर्ड टू सेकेंडरी। ठीक है, तो ये R2 भी रेफर्ड टू सेकेंडरी निकला है और ये X2 भी रेफर्ड टू सेकेंडरी ही निकला है। अपन क्वेश्चन देखें एक बार क्या हमसे पूछा गया था, draw equivalent circuit diagram referred to primary. लेकिन हमको पूछा गया है कि हमको जो सर्किट डायग्राम बनाना है वो रेफर टू प्राइमरी बनाना है, जबकि ये R2 और X2 जो सीरीज ब्रांच के जो पैरामीटर्स निकले हैं ये कहां पर निकले हैं, ये रेफर टू सेकेंडरी निकले हैं। पहले हमको इनको रेफर करना पड़ेगा प्राइमरी में। तो चलिए मैं रेजिस्टेंस को यदि प्राइमरी में रेफर करूं तो उसका नाम हो जाएगा R01। कैसे होता है, हमको रेफर कहां पे करना है, प्राइमरी में जाना है। प्राइमरी में रेफर करते हैं तो प्राइमरी के टर्न्स ऊपर, सेकेंडरी के टर्न्स नीचे, उसका स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय सेकेंडरी का रेजिस्टेंस जो कि कितना निकला था 0.85। ठीक है, वैल्यू पुट करिए तो N1 upon N2 कितना था, N1 upon N2 जो है वो V1 upon V2 के बराबर होता है, और क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है एक बार देख ले अपन क्वेश्चन में, तो ये दिया हुआ है 200 ऑब्लिक 400। चलिए अपन पुट कर देते हैं, 200 ऑब्लिक 400 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय 0.85, यहां से निकल जाएगा R01, ये तो हो जाएगा हाफ, हाफ का स्क्वायर हो जाएगा one by four into point eight five. इसको पुट करिए तो कितना आ जाएगा, आर जीरो वन आ जाएगा zero point two one two five ohm. Similarly X zero one निकालें तो उसका भी सेम फॉर्मूला लगेगा, क्योंकि हमको प्राइमरी में रेफर करना है, तो प्राइमरी के टर्म्स ऊपर, सेकेंडरी के टर्म्स नीचे, whole square multiplied by X की पुरानी वैल्यू जो सेकेंडरी में जो एक्स था उसकी वैल्यू कितनी आई थी 1.235, तो उसको लिख देंगे अपन लोग एक्स की जो भी वैल्यू थी पुरानी एक्स टू। ठीक है, पुट करें तो ये हो जाएगा 200 ऑब्लिक 400 का स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय एक्स की वैल्यू कितनी थी तो 1.235 यहां से लिया हमने, और इसको कैलकुलेट करें तो ये आ जाएगा X zero one, X zero one की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसको थोड़ा कैलकुलेट करके देखिए तो आ रहा है 0.308 ओम। तो ये हो गया हमारा X1 की वैल्यू, एक्स जीरो वन की वैल्यू रेफर टू प्राइमरी, ये हो गया रेफर टू प्राइमरी। ये जो वन है ये डिनोट करता है कि it is refer to primary, ये जो वन है ये रेफर करता है it is refer to primary. तो ये रेजिस्टेंस रेफर टू प्राइमरी हो गया, ये रिएक्टेंस रेफर टू प्राइमरी हो गया। और ये दोनों जो निकले हैं हमारे कहां से निकले हैं, ये निकले हैं अपने Short Circuit Test से। तो Short Circuit Test से जो डाटा निकलता है, जो पैरामीटर्स निकलते हैं, वो निकलते हैं अपना सीरीज ब्रांच के, ठीक है। और जो ओपन सर्किट से जो डाटा निकलता है, ये देखिए हमने यहां पर Open Circuit Test परफॉर्म किया था। ओपन सर्किट से ये जो डाटा निकलते हैं ये निकलते हैं अपने शंट ब्रांच के, ये हमने निकाल के दिखाया था इसका एक एग्जांपल, ठीक है। तो अब हम लोग जब पूरा डायग्राम एक साथ बनाएं जिसमें अपन आर जीरो एक्स जीरो जो शंट ब्रांच है और आर जीरो वन और एक्स जीरो वन जो कि सीरीज ब्रांच है, इसको यदि एक साथ रिप्रेजेंट करें तो ये उसका डायग्राम देखते हैं अपन, ये है उसका equivalent circuit refer to primary, ठीक है। तो ये हमारा equivalent circuit बन गया, जहां पर ये हुआ गया शंट ब्रांच के पैरामीटर जिसको आर जीरो एक्स जीरो से शो करते हैं, इसमें जाने वाला टोटल करंट आई जीरो होता है। ये सीरीज ब्रांच के पैरामीटर्स हो गए जो कि रेफर टू प्राइमरी है, इसलिए आर जीरो वन और एक्स जीरो वन हमने यहां पर डिनोट किया है, ठीक है। वैल्यूज कितनी कितनी आई है एक बार देखें अपन लोग। तो जो आर जीरो वन और एक्स जीरो वन आया है इसको देखते हैं। आर जीरो वन आया है zero point two one two five, तो यहां पर अपन लिख दें zero point two one two five ohm, और एक्स जीरो कितना आया है तो एक्स जीरो आया है zero point three zero eight, तो यहां पर लिख दें zero point three zero eight ohm आ गया, ठीक है। यहां पर जो अपना सेकेंडरी वोल्टेज है वो हो गया we to, और we to की वैल्यू कितनी है तो we to की वैल्यू अपन लोग देख लें, we to की वैल्यू है फोर हंड्रेड वोल्ट। यहां पर जो वोल्टेज है ये है we one जिसकी वैल्यू है टू हंड्रेड वोल्ट, ठीक है। उसके बाद हमने Open Circuit Test से निकाला था ये शंट ब्रांच के पैरामीटर्स आर जीरो और एक्स जीरो जो कितने कितने आए थे एक बार देखते हैं अपन, चेक करें। ये आर जीरो आया था फोर हंड्रेड ओम, तो अपन यहां पर पुट कर दें फोर हंड्रेड ओम, और एक्स जीरो आया था टू थर्टी वन ओम, तो अपन यहां पर लिख दें टू थर्टी वन ओम। तो ये हो गया हमारा complete equivalent circuit refer to primary. Question में हमसे यही पूछा गया था कि draw equivalent circuit diagram refer to primary, तो ये बन गया पूरा कंप्लीट डायग्राम जिसमें शंट पैरामीटर्स और सीरीज पैरामीटर्स के वैल्यूज के साथ हमने उसको रिप्रेजेंट किया है, ठीक है। Thank you.